हेलो दोस्तों, good morning all of you. मैं Shivnath आप सभी का इस चैनल पर स्वागत करता हूं। आज हम आपको बौद्ध सभाएं एवं शासनकाल यानी बौद्ध संगीतियाँ के विषय में बताएंगे। वो भी इस ट्रिक से सौ परसेंट आपको याद हो जाएगा। हमारा जो ट्रिक है एक छोटी सी कविता की तरह है। तो चलिए हम शुरू करते हैं। आज राजा महाकश्यप ने काल वैशाली को सबक सिखाएंगे और अशोक के पुत्र मोगल को कनिष्क के वन में अश्व दिखाएंगे। एक बार और इसे पढ़ लेंगे। आज राजा महाकश्यप ने काल वैशाली को सबक सिखाएंगे और अशोक के पुत्र मोगल को कनिष्क के वन में अश्व दिखाएंगे। चलिए हम एक एक करके सभी के विषय में विस्तार से जानकारी लेते हैं। क्रम संख्या, समय, शासनकाल, स्थान, अध्यक्ष। जो पहला बौद्ध संगीतियाँ हुई थी वो चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में हुई थी। तो अब जो हमारा ट्रिक था, आज राजा महाकश्यप ने, यानी आज से अजातशत्रु, राजा से राजगृह, महाकश्यप से महाकश्यप, यानी चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में अजातशत्रु के शासनकाल और स्थान राजगृह, अध्यक्ष थे महाकश्यप। और दूसरा जो था बौद्ध संगीतियाँ तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व। अगर आपको सन नहीं याद हो पा रहा है तो इसमें से सौ घटा दीजिएगा, तीन सौ तिरासी आ जाएगा। और जो हमारा ट्रिक था, काल वैशाली को सबक सिखाएंगे, यानी काल से कालाशोक, वैशाली से वैशाली, सबक से सबका मीर। यानी समय जो था तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व, शासनकाल अशोक का, आ, काला कालाशोक का था, स्थान वैशाली और अध्यक्ष इसके थे सबका मीर। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। तीसरा बौद्ध संगीतिया जो था ये दो सौ पचपन ईसा पूर्व में हुआ था। और जो हमारा ट्रिक था, अशोक के पुत्र मोगल को, यानी अशोक से अशोक, पुत्र से पाटलिपुत्र, अध्यक्ष मोगलीपुत्र तिष्य, यानी दो सौ पचपन ईसा पूर्व में अशोक के शासनकाल, स्थान पाटलिपुत्र, अध्यक्ष जो थे मोगलीपुत्र तिष्य थे। और जो चौथा हमारा बौद्ध संगीतियाँ हुई थी ईस्वी के प्रथम शताब्दी में, यानी जो हमारा ईस्वी प्रारंभ हुआ था वही प्रथम शताब्दी में ये चालू हुआ था। और जो हमारा ट्रिक है, कनिष्क के वन में अश्व दिखाएंगे, यानी कनिष्क, कनिष्क से हो गया कनिष्क, वन से हो गया कुंडल वन, अश्व से हो गया अश्वघोष।
अब यहाँ हम दो नाम लिखे हैं, वासुमित्र और अश्वघोष। जो वासुमित्र थे ये अध्यक्ष थे, अश्वघोष जो थे उपाध्यक्ष थे। यानी ईस्वी के प्रथम शताब्दी में शासनकाल कनिष्क, स्थान कुंडलवन, अध्यक्ष वासुमित्र। ये हमारा ट्रिक था। दोस्तों, आप लोगों को हमें उम्मीद है कि अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। इतनी मेहनत से बनाते हैं तो एक लाइक, शेयर और सब्सक्राइब बनता है। चलिए हम वीडियो ख़त्म करने से पहले हम आपको कुछ कहना चाहते हैं। ये मोहब्बत भी, ये मोहब्बत भी कदम चूमेगी तुम्हारी, जिस दिन नौकरी मिल जाएगी तुम्हारी। यानी कोई कुछ नहीं होता, उस दिन सभी लोग आपसे मोहब्बत भी करने लगेंगे जिस दिन आपकी नौकरी मिल जाएगी। यानी आपको मेहनत करना है, आप जो टारगेट रखे हैं उसे पाने के लिए। यदि आपका मन नहीं लग रहा है जिस दिन पढ़ने में, तो आप उस दिन उस माता-पिता को दिया, दिए हुए वचन को याद करना, उस मित्र और उस, उस रिश्तेदार को दिया हुआ वचन को याद करना और समाज को याद करना कि हम उनसे क्या बोले हैं और हम क्या कर रहे हैं इस समय, तब आपका मन लगेगा। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद। Best of luck.